हर महादेव दर्शकों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Roj kya karu में। दर्शकों, अभी आपने सुना होगा कि पूजनीय पंडित जी को नारियल लगने से उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है। तो दर्शकों, आज आपको इस वीडियो में एक बहुत ही अचूक सा उपाय बताए हैं, जो उपाय पूजनीय पंडित जी हम सबको बताए थे कि घर का कोई सदस्य जो बहुत ज़्यादा परेशान हो, जब आपकी कोई विशेष मनोकामना हो तो आप इस उपाय को ज़रूर करिएगा। तो दर्शकों, बन सके तो आप पूजनीय पंडित जी के लिए इस विशेष उपाय को ज़रूर करिएगा। दर्शकों, अभी तक पूजनीय पंडित जी के हालत में बहुत ज़्यादा सुधार नहीं आया है। आप देख रहे होंगे उनके हाथों में बीगो लगा हुआ है, फिर भी वह हम सबके बीच में आके अपने कथा के लिए क्षमा मांगे कि जो उनकी कथा नहीं हुई। तो ऐसे में दर्शकों, आप इस उपाय को जरूर करिएगा। पूजनीय पंडित जी हम सबको बहुत सारा उपाय बताए हैं, इनमें से यदि आप कोई भी उपाय पूजनीय पंडित जी के लिए करते हैं तो हो सकता है हम सबकी दुआ से पंडित जी जल्दी ठीक हो जाएं और हम सबके बीच में वो आएँ। तो दर्शकों, यह आप उपाय किस तरह से करेंगे, आप देख रहे होंगे कि होली के समय किस तरह से पूजनीय पंडित जी को नारियल का चोट लगा था, इस वीडियो में आपको दिख रहा होगा। तो दर्शकों, ऐसे में यह उपाय आप जरूर करिएगा। आप बन सके तो प्रदोष काल में करें। एक बेल पत्र लीजिएगा और थोड़ा सा यहाँ पे आपको शहद लेना है और एक लोटा जल आप अपने घर से लेके जाइएगा। बेल की पत्ती कटी और फटी नहीं होनी चाहिए। सर्वप्रथम आप बेल पत्र पे शहद लगा लीजिएगा। अच्छी तरह से आपको शहद लगाना है। शहद लगा के दर्शकों, आप उस बेल पत्र को जो देवी अशोक सुंदरी का स्थान होता है, शिवलिंग पे आप देख रहे होंगे, देवी अशोक सुंदरी के स्थान पे आप सर्वप्रथम बेल पत्र को चिपका दीजिएगा पूजनीय पंडित जी के स्वास्थ्य के लिए कामना करते हुए। उसके बाद उसी बेल पत्र को आप उठा के महादेव की शिवलिंग पे समर्पित कर दीजिएगा। उसके बाद जो आप अपने घर से एक लोटा जल लेके गए हैं, उस जल को आप शिवलिंग पे समर्पित करें। एक घी का दीप आप अवश्य प्रज्वलित करिएगा। जो भी व्यक्ति इस उपाय को करता है, यदि आप पूजनीय पंडित जी के अच्छे भक्त होंगे, प्रिय भक्त होंगे, चाहने वाले होंगे, तो आप इस उपाय को जरूर करेंगे। कुछ भाई बहन कमेंट भी करते हैं कितना सारा उपाय बताते हैं, फिर उन्हें कैसे क्या हुआ। तो दर्शकों, आप किसी के बातों पे ध्यान मत दीजिएगा, आप इस विशेष उपाय को जरूर करिएगा और आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हो हम सबसे पहले आपके पास पहुंचा सकें।